हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ recforge 2 की best settings, जिसको अप्लाई करके आप अपनी वॉइस की क्वालिटी को काफ़ी हद तक इंप्रूव कर सकते हो। आप चाहे जिस भी पर्पज़ के लिए वॉइस रिकॉर्डिंग करते हो, इन सेटिंग्स को अप्लाई करके आप अपनी वॉइस की क्वालिटी को डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर लोगे। तो उसके लिए बस आपको करना यह है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है।
Hey, y'all, come look at this.
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जिन्हें नहीं पता कि recforge 2 क्या है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया, recforge 2 एक audio recording app है जो कि प्ले स्टोर पर फ्री और पेड दोनों ही वर्जन्स में अवेलेबल है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको फ्री वर्जन के सेटिंग्स का ट्यूटोरियल देने वाला हूँ।
मैं गरीब हूँ।
अच्छी बात यह है कि इसमें वो सारे ही फीचर्स अवेलेबल हैं जो कि एक अच्छी वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए चाहिए होते हैं।
ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा।
तो इसलिए मैं यहाँ पे फ्री वर्जन ही यूज़ करने वाला हूँ। तो अगर आपके फ़ोन में यह ऐप अभी तक इंस्टॉल नहीं है तो आप जाके प्ले स्टोर से इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे इसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो आप वहाँ से भी जाके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आप जैसे ही इसको ओपन करोगे तो अपर राइट साइड में आपको एक माइक का आइकन दिखेगा। सबसे पहले आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो एक एक करके मैं आपको सारे ऑप्शंस एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है नॉइज़ सप्रेशर का, जिसको अगर आप सेलेक्ट करते हो तो आपके बैकग्राउंड में जो भी नॉइजेज आती हैं वो काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। उसके नीचे आपको मिलता है अकॉस्टिक एको कैंसलर का ऑप्शन। तो अगर आप जहाँ भी रिकॉर्डिंग करते हो, जिस भी रूम में, वहाँ पे अगर आपकी बहुत ज़्यादा एको होती है आवाज़, तो ये उसको रिड्यूस करने में, उसको कम करने में आपकी हेल्प करेगा। तो इसको भी हम सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसके नीचे का ऑप्शन आप देखोगे तो आपको रिकॉर्डिंग टाइम का ऑप्शन इसके नीचे मिल जाता है। तो यहाँ पे आप रिकॉर्डिंग टाइम सेट कर सकते हो। सपोज that मैं यहाँ पे पाँच मिनट का रिकॉर्डिंग टाइम सेट करता हूँ तो पाँच मिनट के बाद रिकॉर्डिंग जो है वो अपने आप बंद हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद रिकॉर्डिंग टाइम के नीचे आपको स्किप साइलेंस का ऑप्शन मिलता है। तो स्किप साइलेंस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे उसके नीचे कुछ और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं हमको। तो अगर मैं चाहता हूँ कि जब मैं कुछ ना बोलूँ तो कुछ भी रिकॉर्ड ना हो, मतलब कोई भी गैप बीच में ना आए मेरे रिकॉर्डिंग के, तो मैं इन ऑप्शंस का यूज़ करके वो कर सकता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर मैंने ज़ीरो ज़ीरो दोनों ही सेलेक्ट कर लिया और अगर मैं अभी कुछ ना बोलूँ तो कुछ भी रिकॉर्ड नहीं होगा, और जैसे ही मैं कुछ बोलूँगा तो फिर से रिकॉर्डिंग देखो वहीं से स्टार्ट हो गई। उसके नीचे आपको यहाँ पे थ्रेशोल्ड का भी ऑप्शन मिल रहा है। तो इसको अगर मैं ज़ीरो डेसिबल पे सेट कर देता हूँ तो जो भी वॉइसेज, जो भी मैं बोल रहा हूँ या बैकग्राउंड की जो भी वॉइसेज हैं वो ज़ीरो डेसिबल से अगर ऊपर होंगी तो ही ये रिकॉर्ड करेगा, उसके नीचे की वॉइसेज ये रिकॉर्ड नहीं करेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अगर मैं इसको माइनस फिफ्टीन या माइनस ट्वेंटी डी बी पे कर देता हूँ तो ये देखिए जो भी माइनस ट्वेंटी डेसिबल से ऊपर की वॉइसेज हैं वो सारी यहाँ पे रिकॉर्ड हो रही हैं। वैसे मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस ऑप्शन को ना ही सेलेक्ट करें तो ही बेटर है,
Oh my God! Wow!
ठीक है। तो उसके नीचे आपको शेड्यूल रिकॉर्डिंग्स का ऑप्शन मिलता है, जिसको यूज़ करके आप किसी भी टाइम पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हो। सपोज that मैं चाहता हूँ कि 11 तारीख को सुबह 11 बजे मेरी रिकॉर्डिंग 5 मिनट के लिए अपने आप स्टार्ट हो जाए, तो मैं यहाँ से उसको सेट कर सकता हूँ।
तो ये तो हो गई इसमें सारे सेटिंग्स। उसके बाद हम फिर से इसके होम पेज पे चलेंगे।
रुको जरा, सबर करो।
होम पेज पे आप यहाँ पे देख सकते हो अपर लेफ्ट साइड में आपको तीन लाइंस मिलेंगे, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे उसके में आपको सेटिंग्स ऑप्शन मिलेगा, तो सेटिंग्स में आपको चले जाना है। यहाँ पे ये जो है ये मेन सेटिंग्स है, तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखिएगा जो जो मैं बताऊंगा, क्योंकि इससे आपकी वॉइस की क्वालिटी पे काफ़ी फ़र्क पड़ सकता है। सबसे पहले यहाँ पे ऑडियो सेटिंग्स है, तो ऑडियो सेटिंग्स में ऑडियो रिकॉर्ड के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे बहुत सारे आपको फॉर्मेट्स मिल रहे हैं, लेकिन मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आप वेब या तो एम पी फोर या फ्लैक में ही अपनी वॉइस की रिकॉर्डिंग करें, क्योंकि अगर आप एम पी थ्री या ओ जी जी जैसे फॉर्मेट्स में करोगे तो जितनी बार आप अपनी वॉइस को प्रोसेस करोगे, जितनी बार एडिट करोगे, उतनी ज़्यादा इसकी क्वालिटी जो है वो डिग्रेड होती जाएगी।
I am not interested यार, मुझे सुनना ही नहीं है।
तो इसलिए मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूँगा कि आप वेब या तो एम पी फोर या फ्लैक में करो। तो मैं तो यहाँ पे वेब में करूँगा, तो मैं वेब सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे फ्रिक्वेंसी का ऑप्शन है, तो आप जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी सेलेक्ट करोगे आपकी वॉइस की क्वालिटी उतनी ही अच्छी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं 48 किलो हर्ट्ज सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके नीचे आपको मोनो स्टीरियो का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे कोई भी सेलेक्ट करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा। यहाँ पे इसका डिफरेंस बस यही है कि मोनो में आपको दोनों स्पीकर से एक ही तरह का आवाज़ आएगा और उसमें आप चेंजेस नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपके लेफ्ट साइड से थोड़ा ज़्यादा आवाज़ आए, आ, मतलब लेफ्ट स्पीकर से या लेफ्ट ईयरफोन से, तो आप उसके लिए स्टीरियो सेलेक्ट कर लो। उसमें आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप वॉइस एडिटिंग के टाइम पे ऐसा कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्टीरियो ही सेलेक्ट कर लूँगा। उसके नीचे आपको कंपेटिबिलिटी मोड मिलेगा, तो उसको आपको सेलेक्ट कर देना है ताकि इस ऐप को ये पता चल सके कि आपके डिवाइस में ये फॉर्मेट्स या फिर ये सेटिंग्स जो हैं वो अप्लाई होंगी या नहीं। ठीक है, उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। उसके नीचे आपको सोर्स का ऑप्शन मिलेगा, तो सोर्स में या तो फ्रंट माइक्रोफोन या बैक माइक्रोफोन या डिफ़ॉल्ट, जो भी आप चाहो, जिस भी माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग करना चाहो आप वहाँ पे से सेलेक्ट कर लेना। ओके, तो उसके नीचे आपको रिकॉर्डिंग नेम फॉर्मेट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे जिस भी फॉर्मेट में आप अपने रिकॉर्डिंग को सेव करना चाहते हो उस फॉर्मेट में आप यहाँ से सेव कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं, तो मैं किसी भी में सेलेक्ट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं इसमें। उसके नीचे डिसेबल ए जी सी का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो यहाँ पे आपको ये ज़रूरी से सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि अगर आप इसको सेलेक्ट नहीं करोगे तो ये ऐप जो है वो ऑटोमेटिकली आपके वॉइस में अल्टरेशंस ला देगा, डिस्टॉर्शंस ला देगा, जिसकी वजह से आपकी वॉइस की क्वालिटी ख़राब हो सकती है। तो इसीलिए आप इसको यहाँ पे से सेलेक्ट कर लेना। ओके, उसके नीचे आपको मेटा डेटा का ऑप्शन मिलेगा, तो इसमें आप चाहो तो अपने यहाँ पे फ़ोटो लगा सकते हो, आर्टिस्ट के जगह पे आप अपना नाम लिख सकते हो, एल्बम की जगह पे आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम लिख सकते हो या किसी गाने का नाम लिख सकते हो। तो ये सब करके आप इसको ओके पे क्लिक कर देना। उसके नीचे आपको अदर सेटिंग्स में प्रिवेंट फ़ोन फ्रॉम स्लीपिंग का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आपके स्क्रीन के टाइम और ड्यूरेशन दो मिनट का है और आप पाँच मिनट की रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बीच में ऑफ ना हो जाए, इसके लिए आप इसको सेलेक्ट कर लेना।
उसके बाद आपको कन्वर्जन सेटिंग्स में जाना है। कन्वर्जन सेटिंग्स में आपको कन्वर्जन ऑटो का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आप चाहते हो कि रिकॉर्डिंग के जस्ट बाद ही आपका जो ऑडियो है वो किसी और फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाए तो आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कन्वर्जन फॉर्मेट का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो जिस भी फॉर्मेट में आप चाहो उस फॉर्मेट में आप यहाँ पे से अपना सेव कर सकते हो। जिस भी फ्रीक्वेंसी पे चाहो उस फ्रीक्वेंसी पे सेलेक्ट कर सकते हो, स्टीरियो मोनो भी कर सकते हो यहाँ पे। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके नीचे आपको डिलीट कन्वर्टेड फाइल्स का ऑप्शन मिलेगा, तो मैं कहूँगा कि इसको आपको सेलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इसको सेलेक्ट कर लोगे तो आपका जो ओरिजिनल फाइल होगा वो डिलीट हो जाएगा, सिर्फ कन्वर्टेड फाइल ही रहेगा। तो इसलिए आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं करना है। वैसे चॉइस आपकी है, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। उसके नीचे आपको इंटरफेस सेटिंग्स में सबसे पहला auto switch to web view का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि आप जब भी अपने रिकॉर्डिंग स्टार्ट करो तो सीधा वेब व्यू में आप देखना चाहते हो या नहीं, इस व्यू में देखना चाहते हो या सिंपली ऐसा देखना चाहते हो, तो उसके लिए आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो या नहीं कर सकते, ये आपकी मर्जी है। उसके नीचे आपको प्रीव्यू मोड का ऑप्शन मिलेगा, तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसको सेलेक्ट करोगे तो आपके पास ऑप्शन होगा जहाँ पे से आप चेक कर सकते हो कि आपके बैकग्राउंड में कोई ज़्यादा नॉइजेज तो नहीं आ रही। उसके बाद जब आप इस टिक पे क्लिक करोगे तब जाके आपकी असली वॉइस रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी।
Oh my God!
उसके बाद आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, तो ये कोई खास ऑप्शन है नहीं। Vibrate, hide notifications, language, theme. Theme आप चाहो तो डार्क या लाइट जो भी सेलेक्ट करना चाहो आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद मीडिया बटन बिहेवियर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप मीडिया बटन यानी वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन कीज़ को अगर किसी चीज़ के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो पॉज या स्टॉप के लिए, तो उसमें आपको यहाँ से सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद आपको फिर से बैक पे चले जाना है और होम पेज पे। तो बस यही कुछ थी सेटिंग्स जिसका यूज़ करके आप अपनी वॉइस की क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट लगी तो इस वीडियो पर लाइक और कमेंट कर दीजिएगा। और अगर आपको ऐसी ही और भी वीडियोस देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.